हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO। दोस्तों, Open Book Exam जो एनुअल मोड स्टूडेंट के 7 जून से कंडक्ट होने वाले हैं, उसमें बहुत ही मेजर चेंज हुआ है आपके ड्यूरेशन को लेकर। ये चेंजेस क्या है, इसको आपको बिल्कुल केयरफुली समझना है। वीडियो को आपको बिना स्किप करे देखना है। अगर वीडियो स्किप करोगे तो हो सकता है कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपसे मिस हो जाएँ और आपको एग्जाम वाले दिन दिक्कत हो। ठीक है, मैं आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूँ कि पहले वीडियो को पूरा लास्ट तक आप ज़रूर देखिए कि क्या चेंजेस इन लोगों ने किए हैं। तो पहले हम वो बात करते हैं जो गाइडलाइंस 21 मई को आई थी, उसमें एक पॉइंट नंबर 9 था, वो क्या बोल रहा था और वो अब पॉइंट नंबर 9 में इन्होंने चेंजेस किए हैं और क्या चेंजेस किए हैं वो आपको समझने हैं। पहले इन लोगों ने क्या बोला था कि भाई एग्ज़ाम के लिए आपको टोटल 4 घंटे दिए जाएँगे, 3 घंटा प्लस एक एक्स्ट्रा घंटा क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड और आंसर शीट को अपलोड करने के लिए। सपोज करिए आपका पेपर सुबह 11 बजे शुरू है तो 12, 1, 2, 3, 3 बजे तक आपको आपके रिस्पेक्टिव आंसर्स की पीडीएफ बनाकर पोर्टल में अपलोड कर देनी है। अगर इन 4 घंटे में आपकी आंसर शीट पीडीएफ पोर्टल में अपलोड नहीं हो पाती तो आपको अगले 30 मिनट के अंदर वो आंसर शीट की पीडीएफ बनाकर नोडल ऑफिसर की ईमेल आईडी पर मेल कर देनी है और उस मेल के अंदर अपना आप प्रूफ अटैच करोगे कि भाई पिछले 4 घंटे में आप अपलोड कर रहे थे, कोई एरर आ गया, कोई इंटरनेट नहीं चल रहा, सर्वर एरर आ गया, जो भी एरर था उसका स्क्रीनशॉट लोगे और 4 घंटे ख़त्म होने के बाद भी अगर आपकी आंसर शीट अपलोड नहीं हो पाती, सपोज 11 से 3 बजे तक भी आपकी आंसर शीट अपलोड नहीं हो पाती, तो 3:30 बजे तक आपको उसको मेल कर देना है रिस्पेक्टिव नोडल ऑफिसर को, जिनकी ईमेल आईडी काफ़ी जल्द वेबसाइट पर आएगी। ये पॉइंट गाइडलाइन में मेंशन था। अब इसमें थोड़ा चेंजेस हुए हैं, ठीक है। चेंजेस ये हैं कि ये लोग बोल रहे हैं कि अगर आपकी आंसर शीट 4 घंटे में अपलोड नहीं हो पाती, सुनो ध्यान से, अगर आपकी आंसर शीट 4 घंटे में अपलोड नहीं हो पाती तो आपको एक एक्स्ट्रा घंटा और दिया जा रहा है, फिफ्थ आवर। सपोज 11 से 3 बजे तक आपकी आंसर शीट अपलोड नहीं हो पाती तो आपको 3 से 4 एक और एक्स्ट्रा घंटा दिया जाएगा। इस एक एक्स्ट्रा घंटे का इस्तेमाल करते हुए आपको अपनी आंसर शीट ऑनलाइन पोर्टल में ही अपलोड करनी है और उसके साथ डॉक्यूमेंट्री एविडेंस आपको लगाना पड़ेगा कि भाई 11 से 3 के ब-, तीन, ग्यारह से 3 के बीच में आपकी आंसर शीट क्यों नहीं अपलोड हो पाई थी, उसका कोई आपके पास प्रूफ है, कोई स्क्रीनशॉट है, वो आपको लगाना ही पड़ेगा अगर आप 4 से 5 बजे के बीच अपनी आंसर शीट ऑनलाइन पोर्टल में अपलोड कर रहे हो तो। और अगर आपकी प्रॉब्लम स्टिल कंटिन्यू रही, यानी कि जो आपको 5वां घंटा जो एक्स्ट्रा मिल रहा है तीन से लेकर चार बजे तक वाला, इस एक एक्स्ट्रा घंटे में भी आपकी आंसर शीट अपलोड नहीं हुई तो आपको फिर मेल करना पड़ेगा आधे घंटे के अंदर, यानी कि चार से साढ़े चार के बीच में। और उस ईमेल के अंदर जब आप अपनी आंसर शीट की पीडीएफ वगैरह अटैच करोगे तो उसके साथ डॉक्यूमेंट्री एविडेंस अगेन आपको अटैच करना पड़ेगा कि भाई मैंने ट्राई किया था, पोर्टल में एरर आ रहा था, या फिर सर्वर नहीं चल रहा था, या फिर इंटरनेट डाउन हो गया था, कुछ भी रीज़न था, वो रीज़न अटैच करके आप मेल करोगे। तो ये चेंजेस हुए हैं कि पहले इन लोगों ने बोला था चार घंटे का टाइम है, अगर चार घंटे में अपलोड नहीं हो पाती तो एक आधा घंटा दिया जाएगा, इस आधे घंटे में मेल कर देना और अपना प्रूफ अटैच कर देना साथ में। और अब ये बोल रहे हैं कि चार घंटे का टाइम है, अगर इन चार घंटे में अपलोड नहीं हो पाती तो एक एक्स्ट्रा घंटा दिया जाएगा और उस एक एक्स्ट्रा घंटे में आपको पोर्टल का इस्तेमाल करके ही आंसर शीट अपलोड करनी है और उसमें स्क्रीनशॉट, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस अटैच कर देना है। और अगर उस एक एक्स्ट्रा घंटे में भी आप नहीं अपलोड कर पाए तो फिर आपको मेल करनी है आंसर शीट और आधे घंटे का इस्तेमाल करते हुए। और उस मेल के अंदर भी आपको डॉक्यूमेंट्री एविडेंस अटैच करना पड़ेगा कि आपने पोर्टल पर क्यों नहीं अपलोड करी अपनी आंसर शीट। ये मेजर चेंजेस अभी जो एक जून को एक नया Notice आया था उसके अकॉर्डिंग हुए हैं। अब मैं आपको एक और चीज़ समझा देता हूँ। ऐसे जितने भी बच्चे जो चार घंटे के बाद अपनी आंसर शीट सबमिट करेंगे, अब देखो चेंजेस हो गए हैं, अब पाँचवा घंटा आपको मिल रहा है, इस पाँचवें घंटे में आपको पोर्टल में अपलोड करना है डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के साथ। और अगर इस पाँचवें घंटे में भी नहीं अपलोड कर पाए तो और तीस मिनट मिल रहा है, इन तीस मिनट के अंदर अंदर आपको नोडल ऑफिसर की ईमेल आईडी पर मेल कर देना है। देखो यार, ऐसा नहीं होना चाहिए कि सुबह तीन बजे का पेपर है, सुबह ग्यारह बजे का पेपर है, रात को दस बजे मेल कर रहा हूँ, सर हमारा हो नहीं पाया था, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको एक बात बिल्कुल साफ समझा देता हूँ, ऐसे जितने भी बच्चे हैं, ये मैं नहीं बोल रहा, गाइडलाइंस बोल रही हैं पहली बात, ऐसे जितने भी बच्चे हैं जो चार घंटे के बाद, यानी कि या तो पाँचवें घंटे का इस्तेमाल करके ऑनलाइन पोर्टल पर सबमिट करेंगे, या फिर पाँच घंटे ख़त्म होगा इसके बाद भी अपलोड नहीं कर पाए फिर मेल करेंगे, तो ऐसे दोनों ही कैटेगरी के बच्चों का जो रिजल्ट है वो डिले होगा हंड्रेड एंड वन परसेंट। और उनके जो रिजल्ट है, उनका जो आंसर शीट है वो पहले रिव्यू कमेटी के पास जाएगा। रिव्यू कमेटी उसको देखेगा कि हाँ जी इस बच्चे की जेन्युइन प्रॉब्लम थी, इस बच्चे ने स्क्रीनशॉट वगैरह अटैच किया हुआ है, तभी आपका रिजल्ट आएगा और डिले होगा रिजल्ट। एस ओ एल का रिजल्ट वैसे ही डिले होता है। और अगर ये सब चीज़ें आप कर सक करते हो, चार घंटे के बाद पीडीएफ अपलोड करते हो, तो आपका रिजल्ट डिले होगा और ज़्यादा, ठीक है। तो इसलिए बेहतर चीज़ ये है कि अगर सुबह ग्यारह बजे आपका पेपर शुरू हो रहा है तो चार बजे तक उसको हर हाल में आपको पोर्टल में अपलोड कर देना है, ठीक है। पीडीएफ बनाना सीख जाइए आप लोग, उसको साइज़ रिड्यूस करना भी सीख जाइए। आपको जो क्वेश्चन पेपर होगा वो इस तरह से आएगा कि तीन घंटे में आप उसको अटैम्प्ट कर सकते हो, तो आपको एक घंटा वैसे ही एक्स्ट्रा मिल रहा है, सिर्फ इसी एक घंटे का इस्तेमाल करके ही आपको पीडीएफ अपलोड करनी है, यानी कि ग्यारह से चार बजे का अगर तक एग्ज़ाम है तो ग्यारह से दो, सॉरी ग्यारह से तीन बजे तक का अगर एग्ज़ाम है, बारह एक दो तीन, तो ग्यारह से दो बजे तक आप अपना पूरा क्वेश्चन पेपर अटैम्प्ट कर लोगे और दो से तीन के बीच में वो आंसर शीट आपको अपलोड करनी है। अगर तीन से चार घंटे का इस्तेमाल करोगे तो ऑनलाइन पोर्टल पर आपको डॉक्यूमेंट्री एविडेंस भी अटैच करना पड़ेगा। और अगर चार बजे तक भी अपलोड नहीं हुआ तो चार से साढ़े चार बजे तक का टाइम दिया गया है ईमेल के थ्रू सेंड करने का। और भाई ईमेल के थ्रू जब आप सेंड करोगे तो उसमें भी डॉक्यूमेंट्री एविडेंस साथ में अटैच करना होगा, ठीक है। ये न्यू गाइडलाइंस आई हैं, बाकी वेट करिए एडमिट कार्ड, हॉल टिकट और वो भी रजिस्ट्रेशन जैसे ही स्टार्ट होगा तो मैं आपको वीडियो के थ्रू इन्फॉर्म करूँगा। इसी के साथ दोस्तों अभी के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you.